प्रेरणा, अगर कोकोनट ऑयल सर्वगुण संपन्न ऑयल है तो हम इन्फ्यूजन ऑयल क्यों प्रिपेयर करें? भाई जब सारी प्रॉपर्टीज मिल रही हैं तो फिर देयर इज नो पॉइंट ना। बिल्कुल सही कहा। जब आप पार्लर में जाते हैं अपने बालों को कलर कराने के लिए तो आपको चार शीशियां एक्स्ट्रा देते हैं कि ये कलर को सस्टेन करेगा, ये वाला ऑयल लगा लीजिएगा, ये वाला सीरम लगा लीजिएगा, ये कंडीशनर है, ये ब्ला ब्ला ब्ला, और आप मान लेते हैं, मानते हैं ना। तो आज मैं आपको एक ऐसा ऑयल बता रही हूँ जिसका इन्फ्यूजन आपके हिना और इंडिगो का जो कलर है उसको सस्टेन करने में हेल्प करेगा, आपको जो प्री मैच्योर Grey Hair की समस्या है उसको फिक्स करेगा। अगर आपके बालों में डलनेस आ चुकी है, किसी भी प्रकार का डिपॉजिशन है, स्कैल्प इशू है, तो भी आप इस ऑयल को अपने लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। इंग्रीडियंट्स को जानने के बाद तो आप समझ ही जाएंगे कि भैया वाह, ये कमाल करने वाला है। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और फिर अपने लिए एग्जीक्यूट कीजिएगा। I am pretty sure you are going to fall in love with it. तो आइए जानते हैं what all needs to be done, और अगर पसंद आए तो give it a thumbs up, ठेंगा नहीं, give it a thumbs up. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और होली की तैयारियां जोर शोर से कर रहे हैं। हमें भी नीचे लिखकर बताइए क्या क्या प्रिपरेशंस चल रहे हैं, ताकि हम भी थोड़ी सी प्रेरणा उससे ले सकें और अपने लिए डिसाइड कर सकें। किसी के प्रति कोई भी ग्रज, शिकवा, शिकायत है उसे दिल से निकाल फेंकिए और एक बहुत अच्छी सोच के साथ आगे बढ़िए, नए रिश्ते कायम कीजिए, एक अच्छा इंसान बनिए, अपने देश के लिए, अपने लोगों के लिए एक एसेट बनकर आइए। जी हाँ, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमें हमेशा याद रहेगा कि हमसे आप जुड़े थे होली के समय, है ना, कितना अच्छा समय। तो नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक कर दीजिए। बगल में बेल आइकन है, अगर उसको क्लिक करेंगे तो फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहेंगे और हम बहुत सारी मस्ती एक साथ करते रहेंगे। As stated in the introduction, आज मैं आपके साथ एक बेहतरीन सा इन्फ्यूजन ऑयल प्रिपेयर करने के लिए आई हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप देखेंगे कि आपके बालों में जो बेजानपना आ चुका है, आपके बालों में लाइफ नहीं दिखती है, बाउंस नहीं है, वो सभी ग्रेजुअली वापस आएगा। इसके इंग्रेडिएंट्स अपने आप में इतने दिग्गज हैं कि आपके बालों के लिए कंप्लीट पैकेज है, कंप्लीट रेमेडी है। लेकिन जब हम इसको इस तरीके से मिक्स करते हैं, इस तरीके से प्रिपेयर करते हैं, तो आप खुद देखेंगे कि आप हिना का एप्लीकेशन जो करते हैं, इंडिगो का एप्लीकेशन जो करते हैं, वो लंबे समय तक के लिए आपके बालों में रहता है। आपके बालों में जो प्री मैच्योर Grey Hair के हेयर की समस्या इफ एट ऑल आ रही है वो नहीं आएगी। अगर आपकी फैमिली में प्री मैच्योर Grey Hair की समस्या है तो ये सबसाइड होने लगेगी, मतलब डिले होने लगेगी। ऑब्वियसली जेनेटिक्स होते हैं तो वो आते ही हैं, लेकिन आप उसको डिले कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे तरीकों से एक बहुत ही ब्यूटीफुल ऑयल है। इसको एक बार तो आप अपने लिए अवश्य प्रिपेयर कीजिए, चेकआउट कीजिए, पसंद आएगा आई एम प्रिटी श्योर, और आप दोबारा प्रिपेयर करेंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं what all needs to be done. सबसे पहले आपको एक पैन लेना है। अगर आप लोहे की कढ़ाई ले सके तो बहुत ही बढ़िया, अदरवाइज जो बर्तन आपके पास अवेलेबल है आप वो ले लीजिए। मैंने यहाँ पर एक स्टील का पैन लिया है और इसमें आपको लेना है आपका पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट एक बेस ऑयल, जो कि हो सकता है या तो सेसमे ऑयल यानी कि तिल का तेल, लेकिन सब लोग तिल के तेल के लिए ना तो कंफर्टेबल हैं और ना ही, अ, मौसम ऐसा है कि आप you know, अ, काफ़ी थिक होता है तिल का तेल, तो वो आप लगा सकें। इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल लें तो बहुत ही बढ़िया। देखिए कोल्ड प्रेस्ड ऑयल जो होते हैं वो, अ, किसी भी प्रोसेस में आपके पास पहुँचने तक वो हीट नहीं हुए होते, इसीलिए उनके सारे न्यूट्रिएंट्स इंटैक्ट होते हैं। और अगर आप इसको थोड़ा बहुत हीट करते भी हैं तो आपकी जो बहुत सारे इतने ब्यूटीफुल न्यूट्रिएंट्स हैं वो सब डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं और इन्फ्यूजन करने की वजह से उसमें और एड ऑन ही होता है। तो इसीलिए मैं बोलूँगी कि आप कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल लीजिए। मैंने यहाँ पर एक वर्जिन कोकोनट ऑयल लिया है। सब जितनी भी चीज़ें मैं यहाँ यूज़ करने वाली हूँ सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप अपने लिए ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने अप्रॉक्सीमेटली 200 सौ एम एल कोकोनट ऑयल लिया है और बिल्कुल सिंपल काम किया है। देखिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपका ये ध्यान रखना कि आप फ्लेम को मीडियम तक भी नहीं ले जाएंगे, बिल्कुल सिंपल रखेंगे। और जैसे ही ऑयल हल्का हल्का गर्म होने लगेगा आप इसमें लेंगे आपका सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो कि है 10 से 12 क्लोव्स। जी हाँ, लौंग आप यहाँ पर लेंगे। लौंग एक स्पाइस होती है, आप सभी जानते हैं। और लौंग का इन्फ्यूजन जब आप ऑयल में करते हैं तो आपके जो फॉलिकल्स होते हैं जो, अ, you know बहुत बेबी हेयर निकालते हैं फिर टूट जाते हैं, हेल्दी नहीं होते हैं, स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, उनको बहुत हेल्प करता है। तो लौंग के बारे में अगर आप पढ़ेंगे भी ना बालों के लिए तो ये आपके न्यू फॉलिकल्स को इंस्टिगेट करता है। So it's very important as an infusion over here. आप देखेंगे धीरे धीरे ऑयल में इन्फ्यूज होता रहेगा। इसके बाद आपको लेना है आपका सेकंड पावरफुल इंग्रेडिएंट जो कि है करी लीव्स। देखिए बहुत ध्यान से डालिएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर फ्रेश करी लीव्स ली है, ऑयल गर्म है तो बहुत तेज़ चट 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 करता है, तो या तो आप डालते ही बंद कर दीजिए, अदरवाइज आप, अ, ड्राइड करी लीव्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बट बिलीव मी जो रॉ होती है ना वो क्रिस्प होके आपको बता देती है दैट आई एम रेडी। तो यहाँ पर मैंने अप्रॉक्सीमेटली दो बड़ी बड़ी जो लीफ होती है करी लीव्स की उनका एक्सट्रैक्शन किया है और वो यहाँ पर लिया है और अच्छे से इसको भी इन्फ्यूज होने दिया है। तीसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है उसके बारे में मुझे बताने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, आप सभी जानते हैं कि बालों के लिए वरदान है ये, that is 1 tablespoon of fenugreek seeds यानी कि मेथी दाना। मेथी दाना के बारे में मैं जितना बोलूँगी वो उतना ही कम लगेगा बालों के लिए, इसलिए मैं उसके बारे में बोलना नहीं चाहती हूँ। मैं बहुत सारी वीडियोस में आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि मेथी दाना आपके बालों को एक नई जान दे सकता है। अगर आपको कितना भी सिवियर हेयर लॉस हो चुका है या आपको हेयर रीग्रोथ चाहिए तो फेनुग्रीक इज द सोल्यूशन। तो यहाँ पर 1 टेबल स्पून ऑफ fenugreek मैंने यहाँ पर ले लिया सीड्स।
नेक्स्ट आपको लेना है one tablespoon of kalonji seeds, यानी कि नाइजेला सीड्स। ये तो आपको मैं कितनी सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ। बहुत सारे रिलीजन्स में इसके बारे में बहुत विख्यात रूप से लिखा हुआ है कि ये आपके बालों की, आपकी स्किन की हर समस्या का समाधान बन सकता है अगर सही रूप से, सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए। तो यहाँ पर मैंने लिया है one tablespoon of nigella seeds. ये सभी चीज़ें initially you know bubbles form करेंगे इसमें और उसके बाद धीरे धीरे सेटल हो जाएंगे। अप्रॉक्सीमेटली टेन मिनट्स के बाद जब आपने सारी चीज़ें डाल दी हैं, इसके बाद आप गैस को कर देंगे बंद और इसको अलग से रख देंगे टू कूल डाउन। लेकिन हमें बिल्कुल कूल डाउन नहीं करना, जितना भी ये गर्म है, अभी तो बहुत ज़्यादा गर्म है कि इसमें किसी भी पाउडर का इन्फ्यूजन नहीं हो सकता है, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा कम, you know आप लगा लीजिए अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू टेन मिनट्स आप इसको बाहर रहने देंगे। दस मिनट के बाद आप इसमें डालेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स, यानी कि दो ड्राई पाउडर्स। सबसे पहले है one tablespoon of henna powder. देखिए, अगर आपके घर के आसपास हिना की पत्तियां मिलती हैं तब तो बहुत ही बढ़िया, तब तो आप हीट में ही उसका इन्फ्यूजन कर सकते हैं। पर क्योंकि मेरे घर के आसपास कहीं भी मुझे हिना लीव्स नहीं मिली तो मैं यहाँ पाउडर का इन्फ्यूजन कर रही हूँ, इसीलिए आप जलते हुए तेल में उसको नहीं डालेंगे, आप उसको अलग से ठंडा होने के बाद तब डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद आपको लेना है one tablespoon of bhringraj powder. Again bhringraj की लीव्स आपके आसपास है तो आप इन्फ्यूजन के दौरान ही डाल सकते हैं, अदरवाइज लेटर ऑन तब डालिए। और एक बात और, जब आप रॉ इंग्रेडिएंट्स लेते हैं तो आप देख सकते हैं ऑयल कितना क्लियर था at that point of time, और जैसे ही आप पाउडर डालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा you know वैसा हो जाता है, ओपेक हो जाता है ऑयल। एंड कुछ लोगों के लिए इट्स नॉट कंफर्टेबल, तो बेहतर है कि आप रॉ इंग्रेडिएंट्स डालिए, नहीं है तो ऑब्वियसली पाउडर ही आपको डालने पड़ेंगे। और इसको अच्छे से स्टर करके आप ओवरनाइट के लिए रहने देंगे। जी हाँ, ये अपने आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आएगा, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाएंगी, ऑयल में अपने सारे न्यूट्रिएंट्स रिलीज कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप नॉर्मल छन्नी से छानकर इसको एक ग्लास बॉटल में सेव कर लेंगे। ग्लास बॉटल में क्यों करेंगे? क्योंकि यहाँ पर हमने करी लीव्स लिए थे जो कि एक वाटर वाला, वाटर बेस्ड इंग्रेडिएंट था। तो जब भी वाटर बेस्ड इंग्रेडिएंट्स हम इस्तेमाल करते हैं तो वाटर कंटेंट का ऑयल में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से तेल खराब हो जाता है। इसीलिए आप इसको धूप में रखेंगे for approximately two to three days, that much is sufficient. वो जितना भी वाटर कंटेंट है, जितना भी इन्फ्यूजन और बचा है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपका ऑयल इज़ रेडी to use. आप अच्छे से इसकी चंपी कीजिए, ओवरनाइट रखिए और नेक्स्ट डे वॉश कर लीजिए। अगर कोई ऐसे जने हैं जो ओवरनाइट ऑयलिंग के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो नहाने से दो घंटे पहले चंपी कर लीजिए और फिर नहा जाइए, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। पर मैं कहूँगी ये इतना इतना प्रेशस ऑयल है कि अगर आप इसको ओवरनाइट रखें तो बेहतर होगा। इतनी सारी ब्यूटीफुल इंग्रेडिएंट्स का इन्फ्यूजन हुआ है जो कि आपके फॉलिकल्स यू नो उनके लिए फूड है, तो वो उनको दीजिए for longer duration. I am pretty sure they are going to be really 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 happy. तो जब आप इसका इस्तेमाल अपने बालों के लिए करें और आपको रिजल्ट्स दिखने चालू हो जाएं, आपके बाल थोड़े से शाइनियर हो जाएंगे, बाउंस आ जाएगा, आपके बालों में जो डलनेस थी वो हट जाएगी। बहुत सारे लोगों में जिनमें स्प्लिटेंस ऊपर ऊपर तक आ जाते हैं वो काफ़ी हद तक फिक्स हो जाएंगे अगर प्रॉपरली इस्तेमाल किया जाए तो। आप इसको अपने पूरे के पूरे रूट्स पे लगाएंगे because it's very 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 nutritive. लेकिन क्योंकि इतने बेहतरीन इंग्रेडिएंट्स हैं, अगर आप अपनी लेंथ्स पर भी लगाएं तो लेंथ की जो समस्याएं होती हैं जैसे कि खुरदुरे बाल होना, बाउंस ना होना, स्प्लिटेंस हो जाना, वो भी आप फिक्स कर पाते हैं। जी हाँ, तो इसका इस्तेमाल अपने लिए डेफिनेटली कीजिए। जब रिजल्ट्स मिले तो वापस आके नीचे कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखिए कि आपको फ़ायदा हुआ। It's great for the family to know कि किसी ना किसी को रिजल्ट्स मिल रहे हैं। कुछ लोग होते हैं ना परिवार में, तूने ट्राई किया क्या, किया ना, तो मैं करूँगा या करूँगी। सो, बस आप उनको हेल्प कर रहे हैं ताकि वो भी इसको अपने लिए ट्राई कर सकें। I am pretty sure you are going to be really happy. आशा करती हूँ आपको ये प्रेजेंटेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो do give it a thumbs up. नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए होली धूम मचा के एंजॉय कीजिए। आप सभी को होली के पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं इन एडवांस। मिलते हैं अगली वीडियो में with some magic. Take care.